ChatGPT one, two, three, four जैसे जैसे ये प्रोग्रेस कर रहा है हमारी टेंशन बढ़ती जा रही है कि क्या हमारी जॉब्स को खतरा है। In fact Punjab Haryana high court पहला ऐसा कोर्ट है इंडिया के अंदर जिसने अपना जो judgement है वो ChatGPT से पूछ के दिया। जज ने ChatGPT से पूछा कि इस अक्यूज्ड को बेल मिलनी चाहिए या नहीं, तो ChatGPT ने उस अक्यूज्ड की पूरी हिस्ट्री बताई, पूरा क्रिमिनल रिकॉर्ड बताया और डिसीजन दिया कि नहीं, नहीं मिलना चाहिए। और इसी बेसिस पे जज ने भी अपना डिसीजन दिया और बेल जो है वो रिजेक्ट कर दी। यानी अब जजेस की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इनफैक्ट लीगल प्रोफेशनल्स तो काफ़ी टेंशन में है because of Harvey AI. Harvey AI एक ऐसी कंपनी है जो स्पेसिफिकली डील करती है लीगल प्रोफेशन से। लेकिन अगर हम 2022 की लीगल ट्रेंड्स रिपोर्ट्स की माने तो उसके अकॉर्डिंग वो लॉयर्स जो कि यूज़ करते हैं cloud based legal practice management software, they are more likely to have satisfied clients, क्योंकि जो रिस्पॉन्सिवनेस होती है वो की फैक्टर होता है फॉर क्लाइंट सेटिस्फैक्शन, क्योंकि उन्हें आंसर्स चाहिए होते हैं और बहुत जल्दी चाहिए होते हैं। तो वो लॉयर्स, वो लॉ फर्म्स जो इस तरीके के जो सॉफ्टवेयर्स हैं उन्हें यूज़ करती हैं वो ज़्यादा प्रोग्रेस कर रही हैं, वो ज़्यादा अच्छे से अपने क्लाइंट को सेटिस्फाई कर रही हैं। तो अगर हम स्टैटिस्टिक्स को देखें तो AI, legal practice management software, ये जो है काफ़ी बेनिफिशियल है मॉडर्न लॉ फर्म्स के लिए। सो, हम देख सकते हैं कि कैसे Harvey AI जो है वो लॉयर्स के लिए प्रॉब्लम नहीं है, बल्कि उनके लिए एक को पायलट की तरह काम करता है। हार्वी को फाउंड किया था Winston Weinberg ने, जो कि एसोसिएट थे at the law firm O'Melveny Myers, और इसके जो दूसरे को फाउंडर हैं वो हैं Gabriel Pereyra, जो कि एक research scientist थे at DeepMind and a machine learning engineer at Meta AI. और उनका क्लेम है that this is the first company built on top of GPT four. और उनका जो ये प्रोडक्ट है ये प्रोवाइड करेगा लॉयर्स को with a natural language interface for their existing legal workflows. यानी इस समय जो हमारे लॉयर्स हैं जो कि मैनुअली एडिट करते हैं सारे लीगल डॉक्यूमेंट्स को और परफॉर्म करते हैं लीगल रिसर्च को, Harvey AI जो है वो एनेबल करेगा लॉयर्स को कि वो डिस्क्राइब करें टास्क जो वो करवाना चाहते हैं इन सिंपल इंस्ट्रक्शंस, और उस इंस्ट्रक्शन के बाद जो Harvey AI है वो पूरा रिजल्ट जो है उन्हें जनरेट करके देगा। सो वी कैन सी कि कैसे जो हार्वी है वो इजीली आंसर करेगा आपके क्वेश्चंस जो आपने नेचुरल लैंग्वेज में पूछे हैं। जैसे कि आप पूछना चाहते हो that what is the difference between an employ and independent contractor under the contract act, तो वो आपको ईजीली इसका आंसर देगा। या फिर आपके डॉक्यूमेंट के अंदर कोई क्लॉज है whether it is in violation of the constitution और नॉट, या फिर कोई भी लॉ जिसके रिगार्ड में आप पूछना चाह रहे हो। सो इस तरीके के क्वेश्चन जो आप Harvey AI से जो नेचुरल लैंग्वेज में पूछोगे वो आपको ईजिली इन सब का आंसर देगा। And to enable this, Harvey has leveraged large language models to both understand users intent and to generate the correct output. Harvey AI के बारे में पढ़ के ऐसा नहीं लग रहा है कि लॉयर्स की तो अब शायद ज़रूरत ही नहीं रहेगी, क्योंकि हम उससे कहेंगे कि हमें एक पिटीशन ड्राफ्ट कर दो तो वो पिटीशन ड्राफ्ट करके दे देगा, नोटिस ड्राफ्ट कर दो तो वो करके दे देगा, तो फिर लॉयर्स की क्या ज़रूरत रह जाएगी।
लेकिन Harvey AI के फाउंडर्स ने क्लियर किया कि इसका ये पर्पज़ नहीं है, लॉयर्स की ज़रूरत पड़ेगी, बल्कि ये काम करता है as an assistant to the lawyers. अब लॉयर्स ज़्यादा एफिशिएंटली काम कर पाएंगे क्योंकि ये सब चीज़ें जो कि repetitive हैं, जैसे जो लीगल डॉक्यूमेंट्स हैं जो सेम तरीके के बन रहे हैं, जो सेम हैं, उसको एक जो इंडिविजुअल है उसे बैठ के पूरा पढ़े और देखे उसमें गलती है या नहीं, ये काम AI करके दे देगा, ये काम Harvey AI करके दे देगा। तो it is basically helping them to work efficiently और वो उन चीज़ों पे काम करें जहाँ पर ये काम नहीं कर सकता। तो अब हम देख लेते हैं कि कैसे ये बेनिफिशियल है लॉयर्स के लिए। सबसे पहली हेल्प जो ये कर सकता है वो है इन लीगल रिसर्च, क्योंकि ये एनालाइज कर सकता है, प्रोसेस कर सकता है large volumes of legal information और प्रेजेंट करेगा the most relevant cases and statutes based on the specific criteria. इसीलिए जो लॉयर्स हैं वो अपना बहुत सारा टाइम बचा सकते हैं and can increase efficiency by automating some of the repetitive and time consuming task involved in legal research. इसके अलावा ये लॉयर्स की जो एक्यूरेसी है लीगल रिसर्च की वो बढ़ा देगा and will minimise the risk of overlooking relevant legal information, या फिर कोई इनकरेक्ट आप कंक्लूजन निकाल लो तो ये सब चीज़ों को जो है वो काफ़ी कम कर देगा और एक्यूरेसी काफ़ी बढ़ा देगा। इसके अलावा ये काफ़ी कॉस्ट इफेक्टिव भी रहेगा क्योंकि एक लॉयर को काफ़ी सारे लोग ऐसे रखने पड़ते हैं जिन्हें सिर्फ रिसर्च का काम करना पड़ता है या जो सिर्फ ड्राफ्टिंग का काम देखते हैं, तो जो ये Harvey AI है वो इस तरीके का काम ईजीली कर देगा। तो आप जो है ज़्यादा एफिशिएंट लोगों को हायर करें जो कि बाकी काम करें, ना कि सिर्फ लीगल रिसर्च और ड्राफ्टिंग तक ही लिमिटेड रह जाएं। It will also give competitive advantage to the lawyers. तो वो लॉयर्स जो कि इसे यूज़ कर रहे हैं they have advantage over other firms, क्योंकि इनके पास एक्सेस होगा ज़्यादा लीगल इन्फॉर्मेशन का in less time with greater accuracy. इसके अलावा ये हेल्प कर सकता है लॉयर्स को इन मैनेजिंग लीगल रिस्क जो कि एसोसिएटेड होती है विद न्यू और अनफैमिलियर केसेस, क्योंकि ये उन्हें प्रोवाइड कर सकता है with a comprehensive understanding of legal precedents and statutes. For example, आपके पास कोई भी नया मैटर आता है, नया केस आता है, उसको आप Harvey AI पे डालते हो, वहाँ से कुछ पूछते हो तो वो आपको लीगल प्रेसिडेंट्स जो पिछले केसेस हैं उससे जैसे वो प्रोवाइड कर सकता है, जो स्टैट्यूट्स उससे डील करेंगे उसके बारे में सारी इन्फॉर्मेशन बहुत ही कॉम्प्रिहेंसिव तरीके से ये आपको प्रोवाइड कर देगा। So it will reduce the risk management thing. So it will help lawyers in managing the legal risk. And lastly ये प्रोवाइड करेगा लॉयर्स को with personalised insights and recommendations. So जो भी लॉयर्स ने जो भी उनकी पास्ट रिसर्च है, जो भी प्रैक्टिस एरियाज है, उसके बेसिस पे it helps them in making more informed decisions.
and better serve their clients. दो ये जो Harvey AI है या फिर जो ChatGPT artificialintelligence related जो टूल्स हैं हम यूज़ करते हैं, ये काफ़ी हेल्पफुल हैं। लेकिन ये जो डर फैला हुआ है कि इससे जॉब्स रिप्लेस हो जाएंगी, नहीं, जॉब्स रिप्लेस नहीं होंगी। They work as an assistance. तो आपको इन्हें कैसे यूज़ करना है ये आना चाहिए, क्योंकि अभी भी इनमें काफ़ी लूपहोल्स हैं, कई बार ये इनकरेक्ट जवाब देते हैं। तो ये सब चेक कौन करेगा? ये सब इंसान ही चेक कर सकता है, हम ही चेक कर सकते हैं, ये बॉट्स चेक करके नहीं बता सकते। So you can use them as an assistance, ये आपकी हेल्प करेंगे इन इम्प्रूविंग योरसेल्फ। लेकिन हाँ, इनकी ज़रूरत है, अगर आप इन्हें यूज़ नहीं करेंगे तो ज़रूर पीछे छोड़ जाएंगे, because it makes you an efficient worker. अगर हम Harvey AI की बात करें तो it is still in its beta stage, और ये कुछ भी जो है ethical consideration, security, client privacy, privilege issues, इन सब के बारे में कुछ भी नहीं बताता है, क्योंकि ये इश्यूज़ जो हैं अभी भी रिजॉल्व नहीं हुए हैं। तो ये जो सारी सेंसिटिव इन्फॉर्मेशन है, क्या हम Harvey AI पे डाल सकते हैं? इसका जो डेटा हम देते हैं Harvey AI पे कुछ भी डालते हैं, क्या वो कोई पढ़ सकता है, नहीं पढ़ सकता है? तो इस तरीके के जो सारे इश्यूज़ हैं वो अभी भी अनरिजॉल्व हैं। नेक्स्ट इशू जो अराइज हो सकता है वो ये है कि अगर आप कोई एआई टूल कंसिडर कर रहे हो अपने लॉ फर्म के लिए, then please ensure कि जो आपकी कंट्री का लॉ है वो इस बारे में क्या कहता है, ये अलाउ करता है या नहीं करता है, and vet prospective AI vendors carefully. और एक बार आपने डिसाइड कर लिया है कि आप कौन सा एआई टूल यूज़ करना चाहते हो, then it is necessary कि आप उसको रिस्पॉन्सिबली यूज़ करो। और एक चीज़ हम सबको ध्यान में रखनी चाहिए कि ये जो Harvey AI है ये भले ही लॉयर्स को हेल्प कर रहा है, लेकिन ये किसी वकील का जो विजडम है, जो एक्सपीरियंस है, उसे रिप्लेस नहीं कर सकता। प्लस ये जो इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर रहा है ये सही है या गलत, ये एक लॉयर ही प्रोवाइड कर सकता है, क्योंकि कोई भी करंट चेंजेस हुए, अमेंडमेंट हुए उस कंट्री के लॉ में, उस स्टेट के लॉ में, तो ये सब कुछ उसने अपडेट किया है या नहीं किया है, या जो इन्फॉर्मेशन, जो इंटरप्रिटेशन वो निकाल रहा है वो सही है या नहीं, ये एक लॉयर ही बता सकता है। अब हम ये देख लेते हैं कि ये जो Harvey AI है ये कितना सक्सेसफुल है। रिसेंटली इसने रेस किए हैं 21 million dollar in a series A funding which was led by Sequoia Capital, जो कि एक वीसी फर्म है। और इससे पहले नवंबर के अंदर इसने रेस किए थे 5 मिलियन डॉलर। सो जिस कंपनी ने, जिस फंड ने इसके अंदर पैसा डाला है, ये वो सेम फंड है जिसने OpenAI के अंदर भी पैसा डाला था। OpenAI यानी वो company which is the developer of GPT AI technology. उसके बाद फरवरी के अंदर एलन एंड ओवरी, जो कि दुनिया की सबसे बड़ी लॉ फर्म है, उन्होंने अनाउंस किया that it had integrated Harvey into the global practice. इसका मतलब ये है कि इस लॉ फर्म के जो 3500 लॉयर्स हैं across its 43 offices which are operating in multiple languages, ये सब लोग जो हैं Harvey को यूज़ करेंगे। इसके बाद मार्च के अंदर PwC ने अनाउंस किया एक global partnership with Harvey, providing PwC's legal business solutions professionals exclusive access among the big four to Harvey's platform. और रिसेंटली एंट्री हुई सिकोया कैपिटल की, जिन्होंने कंफर्म किया है that they will be investing 21 million dollar round of funding for Harvey. दो ये जो Harvey का प्रोडक्ट है it is yet to become commercially available except by invitation. और सिकोया का कहना है कि जो Harvey है it is the first and best instantiation of a new breed of company, the AI super app. ये जो है लोगों को सुपर पावर्स दे रहा है। सबसे पहले इन्होंने स्टार्ट किया है लॉयर्स से, then next might be professional services and eventually all of knowledge work. अगर हम सिकोया कैपिटल की बात करें तो ये एक अमेरिकन वेंचर कैपिटल फर्म है जिसका हेडक्वार्टर मेनलो पार्क कैलिफोर्निया के अंदर है और ये स्पेशलाइज करता है in seed stage, early stage and growth stage investment के अंदर। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि ये सारी की सारी स्टेजेस हैं क्या, इनके बारे में डिटेल में इसी वीडियो में लास्ट में बात करूंगी। सिकोया एक अम्ब्रेला ब्रांड है for three different venture entities, जिसमें से एक जो है वो फोकस करता है यूएस और यूरोप पे, then another one on India and South East Asia and a third on China. अगर हम इसके नोटेबल सक्सेसफुल इन्वेस्टमेंट्स की बात करें तो उसके अंदर आता है Apple, Cisco, Google, Instagram, LinkedIn, PayPal, Reddit, Tumblr, WhatsApp and Zoom. So हम देख सकते हैं कि ये सिकोया जो फंड है वो कितना इंपॉर्टेंट है। ये जितनी भी मेजर ऐप्स हैं उन सभी में सिकोया ने फंड किया था। सो, अब हम देख लेते हैं कि वो कौन-कौन सी डिफरेंट स्टेजेस होती हैं वीसी के अंदर, क्योंकि जो भी स्टेज होती है उसके अंदर कितनी फंडिंग होगी ये भी डिपेंड करता है। सबसे पहले हम स्टार्ट कर लेते हैं सीड फंडिंग से। ये जो सीड स्टेज होती है it is the earliest stage of VC investment. यहाँ पर जो startup होता है वो अपने आइडिएशन फेज के अंदर होता है या फिर जस्ट स्टार्ट हुआ होता है, जस्ट उसे फाउंड किया गया होता है। और इस स्टेज के अंदर जो फंडिंग होती है it is usually provided by angel investors और seed stage venture capital firms. और इसके अंदर जो फंडिंग होती है उसे यूज़ किया जाता है to develop a prototype, conduct market research and hire initial staff. Next is early stage. इसके अंदर जो startup होता है उसके पास प्रोडक्ट होता है, सर्विस होती है which is gaining traction in the market. Early stage funding जो होती है it is typically provided by venture capital firms और एंजल इन्वेस्टर्स। इसके अंदर जो फंडिंग है उसे जनरली यूज़ किया जाता है to support product development, marketing and customer acquisition. Next है ग्रोथ स्टेज। इसके अंदर जो startup है उसने अपना बिजनेस मॉडल जो है उसे प्रूव कर दिया है और जनरेट कर रहा है सिग्निफिकेंट रेवेन्यू। इसके अंदर जितनी भी फंडिंग आती है जनरली वो वेंचर कैपिटल फर्म्स जो हैं वो प्रोवाइड करती हैं ताकि ये जो कंपनी है वो एक्सपैंड कर सके अपने ऑपरेशंस को और स्टाफ को हायर कर सके एंड डेवलप न्यू प्रोडक्ट्स और services. Next is late stage. इसके अंदर जो कंपनी होती है वो काफ़ी वेल स्टैब्लिश्ड होती है और तैयारी कर रही होती है फॉर एन आईपीओ और एक्विजिशन।
इसके अंदर जो फंडिंग होती है it is provided by private equity firms या फिर जो इन्वेस्टमेंट बैंक्स होते हैं वो, ताकि ये हेल्प कर सकें कंपनी को in preparing for the next phase of its growth. और लास्ट है एग्जिट स्टेज। ये जो है वो फाइनल स्टेज होती है एक वीसी इन्वेस्टमेंट के लिए, जहाँ पे जो इन्वेस्टर्स होते हैं वो एग्जिट कर लेते हैं अपने इन्वेस्टमेंट से इन द कंपनी, या तो थ्रू एन आईपीओ और एक्विजिशन। और यही वो स्टेज होती है जहाँ पे जो इन्वेस्टर्स हैं वो उन्हें अपना रिटर्न मिलता है, यानी जितना पैसा उन्होंने एक कंपनी में लगाया है उससे उनको क्या फ़ायदा हुआ, उनको क्या प्रॉफिट हुआ, वो इसी स्टेज के अंदर मिलता है, typically in the form of cash और स्टॉक। लेकिन एक चीज़ जो हम सबको पता होनी चाहिए वो ये है कि ज़रूरी नहीं है कि हर startup के अंदर ये सारी स्टेजेस हों। Some may skip one or more stages depending on their growth trajectory and funding needs. And ये जो वीसी फर्म्स होती हैं ये स्पेशलाइज करती हैं in investing in specific stages, जैसे कि अर्ली स्टेज की वीसी फर्म अलग होगी, ग्रोथ स्टेज की अलग होगी, सीड स्टेज की अलग होगी।
So this was all about Harvey AI. I hope this information was helpful to all of you. Please do like, share and subscribe to my channel. Thank you.